श्री दुर्गयाना मंदिर एक पपितर तीद इस तर जो कि सिख और हिंदू दोनों के पीस में पचली थे या मंदिर आमरिस सर में श्री थे अगर आप कभी भी स्री हर मंदर साइब जो कि कोड़न टेमपर के नाम से जाना जाता है आप जा रहे हो तो आपको इस मंदिर में भी जरूर तरसन करने के लिए जाना चाहिए या मंदिर देवी दुर्गा के सम्मान में बनाये गया था इसलिए इसका नाम दुर्गया नाम मंदिर पड़ा अगर आप कभी भी यहां पे आओगे तो आपको यह दे के हरानी होगी कि इस मंदिर को पिलकुल गोर्डन टेमपर की तरह बनाये गया है एक हिंदू पुराणी कता के नुसार या माना जाता है कि इसी मंदिर में लव और कोजने बगवान हनुमान को चुनूती के वक्त एक पेड़ के साथ बांदा हुआ था या मंदिर स्री हर्मंतर साइप की तरह फिलकुल एक सरोवर के बीचों पीस में बना हुआ है हिंदू टेंपर होने के कारण इस मंदिर में दसेरा, जनम अश्रमी, राम नौमी, दिवाली और दुरका पूजा पड़े उत्सों के साथ मनाया जाता है इसी मंदिर के साथ में आपको एक हनुमान का मंदिर भी देखने को मिलेगा यहां मंदिर गोड़न टेंपर से करीपन दो किलोमीटर के दूरी पर है आप यहां पे पैदर यहां फिर ओटो लेके आ सकते हो जब आप इस मंदिर के पास में आओगे तो आपको देखने को मिलेगा कि इसकी मरत पर बहुत सारे देवी देवदाओं की अकरिती बनाई गई है दुर्ग्याना मंदिर में हर साल लावों की संग्या में लोग अपने दोस्तों और परिवार के साथ दर्शन करने के लिए आते हैं इस मंदिर में आपको बगवान हराम, महादेव, सिव, हनुमान और लक्समी के साथ और कई देवी देवदाओं की मुर्थिया देखने को मिलेगी तो इस पवित्र मंदिर के दर्शन करने के बाद हम निकल पड़े अपने गर वापसी की तरफ करने करने के बाद हम लक्समी की तरफ झाल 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 सबयों तुखाल झाल झाल कर झाल